साहित्य जगत साहित्य का इत्यास सामान्ने परिचे में संकलित पाठों पर आधारित शंखला साहित्य जगत इस शंखला के अंतरगत सुनिये कारिक्रम आधुनिक काल के अंतरगत गांधी युग में नाटक भारतेंदु युग में नाटक साहित्य ही प्रधान साहित्य रूप बन गया था किंतो बाद में नाट्टे रचनाय कम हो गई इस क्षेत्र में जैशंकर प्रसाद ने महत्वपूम कारे किया उनके नाटकों से हिंदी साहित्य में बहुत बड़े अभाव की पूर्ती हुई नाट्टे रचना का विधान प्राचीन का विशास्त्र में विस्तार से किया गया है हिंदी नाटक कारों ने उस विधान को ज्यों कात्यों स्वीकार नहीं किया इस काल में एतिहसिक नाटक लिखने की धूम रही जैशंकर प्रसाथ के अतरिक्त हरिक्रिष्ण प्रेमी गोविंद वल्लब पंत सेठ गोविंदास आदी ने एतिहसिक नाटक लिखे उग्र ने महात्मा ईसा नामक स्वाहस्पोन नाटक लिखा सामाजिक समस्याओं पर नाटक लिखने बालों में लक्ष्मी नारायन मिश्र, उपेंद्रनाथ अश्क तथा भुबनेश्वर प्रमुख है डॉक्टर रामकुमार वर्मा ने एतिहसिक और सामाजिक दोनों प्रकार के नाटक लिखे इसी समय एकांकियों का भी प्रचलन हुआ और रेडियो नाटक का भी प्रसाद जी के नाटकों का क्षित्र प्राचीन हिंदु काल है और प्रेमी जी का मुस्लिम काल प्रसाद के एतिहसिक नाटकों पर अपने समय अर्थाद बीस्वी शती की समस्याओं का पूरा प्रभाव है उनके नाटक, राष्ट्रियता, अतीत गौरव की भावना से पूर्ण है सामप्रदाई के एक्ता विश्व बंधुत्व की भावना भी दिखाई पड़ती है जिसे अंतर राष्ट्रिय भावना भी कह सकते है 1931 में लिखे गए चंद्रगुप्त में एक ओर तो राजनितिक चालें और चानक्य का सूत्र संचालन है और दूसरी ओर उसका इन सबसे विरक्त ब्राह्मन व्यक्तित्व है इससे उस पात्र में अंतर द्वंध तो आही गया है शील वैचित्र भी आ गया है 1928 में लिखे गए स्कंद्रगुप्त की देवसेना ठेट छायाबादी पात्र है प्रसाद के नाटकों में उनका कवी मुखर है उनके कुछ श्रेष्ट गीत इन नाटकों में यत्र तत्र दिखलाई पड़ते हैं प्रसाद नारी रूप के विश्वसनिय जानकार है भारतिय नारी के शोशन के प्रती ख्योब को ही व्यक्त करने के लिए उन्होंने 1933 में ध्रुब स्वामिनी लिखा जिसमें कायर पती को त्याट कर एक प्राचीन हिंदू रानी अपने देवर का वरण करती है कहने की आवश्शकता नहीं कि प्रसाद इस नाटक के द्वारा उचित कारण होने पर पुनर विवा के विधान को उचित ठहरा रही हैं हरीकृष्ण प्रेमी के शिवा साधना और रक्षा बंधन नाटक प्रसिद्ध हैं श्रेप्रेमी के नाटकों के कथोप कथन स्वाभा बिखें शिवा साधना चट्रपति शिवाजी के जीवन पर है और रक्षा बंधन इस प्रसिद्ध एतिहासिक जनशूति पर की मेवाड की महरानी कर्मवती द्वारा राखी भेजने पर हुमाईू ने गुजरात शासक बहदुर शाह को युद्ध में पराजित करके अपनी धर्म बहन की रक्षा की थी दोनों नाटकों पर स्वाधिन्ता अंदोलन के विचारों का प्रभाव स्पष्ठ है सेठ गोविन्दास के कर्तव में राम और कृष्ण दोनों के चरित्रों को एक ही नाटक में गूथ दिया गया है और दिखाया गया है कि राम लोग हित का पालन मर्यादा के द्वारा करते हैं और कृष्ण अपनी अवसरानुकूल रणनी ती द्वारा गोविन्द बलब पंत का सबसे प्रसिद्ध नाटक राजमुकुठ है जो पन्ना धाय के अपूर्व त्याक की कथा पर आधारित है उदैशंकर भट्ट ने पौरानिक आधार लेकर राधा, विश्वामित्र और मच्च गंधा आदी रीती नाटकों की रचना की हिंदी नाटक को एक नया मोड लक्ष्मी नारण मिश्र ने 1932 में मुट्टि का रहस्य और 1934 में सिंदूर की होली लिख कर दिया दोनों समस्या नाटक हैं समस्या नाटक से तातपर्जे ठेट समकालीन जीवन की समस्याओं से है जो बहुत कुछ व्यक्ति के मनो जगत से समबध्ध है इनमें भावुकता से भर्सक बचा गया था हास्य रचना का जीपी श्रिवास्ता नाटकों के खेत्र में भी सक्रिये रहे उन्होंने अनेक प्रहसन लिखे जिनमें से दुम्दार आदमी अधिक प्रसिद्ध है प्रगतिशील लेखक संग की स्थापना के बाद प्रगतिशील रचनाकारों का ध्यान नाटकों की ओर भी कया 1949 इसवी के आसपास जन नाट्य संग यानि इप्टा की स्थापना हुई इसमें अनेक प्रतिभाशाली रंगकर्मी शामिल हुए ये जन नाट्य संग अपने आपको जन क्रांती से जोडता था इसने अनेक भारतिय भाशाओं की रचनाओं का हिंदी में अनुवाद कराया और मौलिक नाटकों की रचना को भी प्रेरित किया बलराज साहनी के नाटक मशाल और जादू की कुरसी ख्वाजा एहमद अब्बास का नाटक मैं कौन हूँ अश्क का तूफान से पहले और शील के नाटक बेकारी, संघर्ष, किसान, जन नाट्य संघद्वारा अभिनीत किये गए इस दौर में एकांकी नाटकों का प्रचलन बढ़ा प्रसाद के एक घूट को अनेक विचारकों ने एकांकी कहा रामकुमार वर्मा, उपेंद्रनाथ अश्क, भुवनेश्वर आदी ने एकांकी सहित्य की श्रीवरिध्य की रामकुमार वर्मा द्वारा लिखित एक तोले अफिम की कीमत दस मिनट, स्वर्ग का कमरा आदी प्रसिध एकांकी है अश्क ने चरवाह, लक्षमी का स्वागत, सूखी डाली, पहेली आदी लिखे भुवनेश्वर के अधिकांश एकांकी विक्रित स्थितियों को लेकर लिखे गए हैं स्ट्राइक, प्रतिभा का विवाह, उनके उलेखनिय एकांकी है एकांकी विधा की उपियोगिता, रेडियो का प्रचार होने के बाद और बढ़ी क्योंकि वहां निश्चित समय में ही समवाद और ध्वनी के द्वारा नाटक पूरा कर देना होता है आधुनिक काल के अंतरगत गांधी युग में नाटक साहित्य जगत के अंतरगत अभियाब सुन रहे थी ये कारिक्रम विशे संयोजन डौक्टर संध्या सिंग, डौक्टर चंद्रा सदायत एवं लालचन राम आलेक विश्वनात्रिपाथी, वाचनस्वर अखेल मित्तल और लोचनी अस्थाना कार्य कारी नर्मान प्रभुदयाल खट्टर, ध्वन्यांकन सतीश लाडे और दीपक पांडे, नर्मान सहयोग दावुदयाल चत्रुवेदी तथा नर्मान एवं प्रसुती वंधना अरिमर्दन प्रसुती आरिम प्रसुती वंधना इनला ग्वंधना आरिमर्मान एवं प्रसुती वंधना ख़र दिते हैं ज्मान एवंधना मित्तल ख़र आ दोगका शपेल खवाव दिए।